Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sagar study group. और आज मैं लेकर आया हूँ कक्षा ग्यारहवीं के रसायन शास्त्र के संपूर्ण प्रश्नोत्तर, जो कि है पाँच से अठारह तक के प्रश्नोत्तर। तो आइए हम देखते हैं हमारा पांचवा क्वेश्चन। तो हमारा पांचवा क्वेश्चन है, पाउली का अपवर्जन सिद्धांत लिखिए। और इसके अथवा में क्वेश्चन है, निकॉन या फास्फोरस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए। तो इसमें हमने पाउली का अपवर्जन सिद्धांत लिखा है, तो यहाँ पर इसका नीचे क्वेश्चन का आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद छठवें क्वेश्चन में हमने अथवा किया है, जिसमें है श्रृंखलन की परिभाषा लिखिए। तो यहाँ पर श्रृंखलन की परिभाषा लिखी गई है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद सातवें क्वेश्चन में हमने अथवा किया है, ब्यूट टू इन के समपक्ष व विपक्ष ज्यामितीय समावयव बनाइए। तो यहाँ पर ये दोनों के बने हैं, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद आठवें क्वेश्चन में सीमांत अभिकर्मक किसे कहते हैं, और एक इसका अथवा क्वेश्चन दिया गया है, और इसके बाद इस स्लाइड पर इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद नौवा क्वेश्चन है, हुंड का नियम लिखिए, उदाहरण दीजिए, और अथवा में है कक्ष और कक्षक में तीन अंतर लिखिए। तो हमने अथवा किया है कक्ष और कक्षक में तीन अंतर, तो नीचे दिए गए हैं। फिर इसके बाद दसवें क्वेश्चन में हमने मेन क्वेश्चन किया है, जो कि है आधुनिक आवर्त नियम लिखिए, और आधुनिक आवर्त तालिका में कितने वर्ग व आवर्त होते हैं, तो इसमें दसवें क्वेश्चन का आंसर नीचे लिखा गया है। फिर इसके बाद ग्यारहवा क्वेश्चन का हमने अथवा किया है, जिसमें एस ब्लॉक व पी ब्लॉक के तत्वों में चार अंतर लिखने हैं। तो यहाँ पर इस एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के चार अंतर दिए गए हैं, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद बारहवें क्वेश्चन में हमने मेन क्वेश्चन किया है, जो कि है भौतिक प्रक्रमों में साम्यावस्था के सामान्य चार अभिलक्षण लिखिए। तो यहाँ पर सामान्य चार अभिलक्षण लिखे गए हैं, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है तेरहवा क्वेश्चन, जिसमें हमने अथवा किया है जल की अस्थायी व स्थायी कठोरता के कारण क्या है। तो यहाँ पर कारण लिखने थे, तो अस्थायी और स्थायी कठोरता के कारण एक, एक स्लाइड ए दी गई है इस आंसर की, और इसके बाद ए अस्थायी कठोरता और स्थायी कठोरता यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर चौदहवें क्वेश्चन में हमने अथवा किया है, क्या होता है जब मैग्नीशियम को हवा में जलाया जाता है और सोडियम धातु को जल में डाला जाता है। तो यहाँ पर हमने इसका आंसर लिखा है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद पंद्रहवें क्वेश्चन में हमने अथवा किया है, जो है एथाइन की संरचना संकरण के आधार पर समझाइए। तो यहाँ पर ये एथाइन की संरचना दी गई है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद सोलहवें क्वेश्चन में हमने मेन क्वेश्चन किया है, जिनमें से निम्न परिभाषाएं लिखनी थी, जो कि है पांच, तो आप यहाँ से इसको पाँच लिख सकते हैं, ये यहाँ पर दी गई हैं, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद सत्रहवें क्वेश्चन में है, हीरा व ग्रेफाइट की संरचना व गुणों में नियत भिन्नता लिखिए कोई पाँच। तो यहाँ पर हीरे और ग्रेफाइट में कोई पाँच भिन्नता दी गई है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन है, इसका हमने अथवा किया है और इसका आंसर यहाँ पर इस स्लाइड पर दिया गया है। फिर इसके बाद इस स्लाइड पर दिया गया है और ये इस पर भी दिया गया है। तो thanks for watching, like share comment and subscribe my YouTube channel और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।